हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11master। तो अभी हम बात करने वाले हैं दिल्ली कैपिटल और मुंबई इंडियन के बीच में होने वाले आज के मुकाबले की। सोलहवां मुकाबला है टूर्नामेंट का। दोनों ही टीम्स अभी तक एक भी मुकाबला नहीं जीती हैं। दिल्ली के तीन मुकाबले हो गए हैं, तीनों के तीनों मुकाबले हारी है। मुंबई के दो मुकाबले हो गए हैं, दोनों के दोनों मुकाबले हारी हैं। दोनों टीम्स अपने होम ग्राउंड्स के ऊपर भी मुकाबले हारी हैं। दिल्ली का भी एक मुकाबला अपने होम ग्राउंड पर हो चुका है। दूसरा मुकाबला था दिल्ली का अपना होम ग्राउंड के ऊपर, और अपना दूसरा मुकाबला जो हुआ था इनका टूर्नामेंट का, वहाँ पर ही अपना मुकाबला हार करा है। दिल्ली अपने ग्राउंड के ऊपर मुकाबला हार कर आए हैं। साढ़े सात बजे आपको इंडियन टाइमिंग के हिसाब से मैच लाइव देखने को मिलेगा। अब अगर आप pitch report की बात करो तो बढ़िया पिच है दिल्ली की, आराम से आपको रन्स बनते हुए दिखेंगे, पर फास्ट बॉलर्स को थोड़ी सी ज़्यादा मदद देखने को मिलती है, स्पिनर्स को इतनी ज़्यादा डोमिनेंस नहीं देखने को मिलती है। तो आप एक्स्ट्रा स्पिनर ना लेकर जाकर एक एक्स्ट्रा फास्ट बॉलर लेकर जाओगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। और फिर बाद में ये भी देखना पड़ेगा कि कौन सी सॉइल की पिच यूज़ कर रहे हैं ये। अगर ये ब्लैक सॉइल पिच यूज़ कर रहे हैं तो इतना ध्यान रखना कि फिर आपको स्पिनर्स ही ट्राई करने पड़ेंगे। वैसे दिल्ली में ब्लैक सॉइल पिच है नहीं इतनी ज़्यादा बढ़िया, इतना ध्यान रखना। वेदर रिपोर्ट की अगर आप बात करो तो कोई भी चांस नहीं है इनके, चौदह परसेंट चांसेस हैं, पर वो मानकर चलना कि जीरो ही है, ठीक है। आज चार किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आपको विंड चलती हुई दिखेगी, और यहाँ पर विंड इतनी ज़्यादा मतलब एक तो पहली बात इतनी ज़्यादा चल नहीं रही, और चलेगी भी तो आपको इतना ज़्यादा इफेक्ट करेगी नहीं, क्योंकि इतना ज़्यादा खुला ग्राउंड नहीं है। चार किलोमीटर, पाँच किलोमीटर या दस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अगर विंड भी चलती है तब भी यहाँ पर ज़्यादा इफेक्ट नहीं होगा बॉल के ऊपर। अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस आपके पास टेम्परेचर है, चालीस परसेंट ह्यूमिडिटी रहने वाली है। अब अगर आप स्कोरिंग रिकॉर्ड की बात करो, तेरह मुकाबले खेले गए हैं इस पिच के ऊपर, चार पहले बैटिंग करने वाली और नौ यहाँ पर पहले बॉलिंग करने वाली, मतलब चेस करते हुए टीम नौ मुकाबले जीती है। चेस करना यहाँ पर बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है, ड्यू इतनी ज़्यादा आती नहीं है, और आ भी जाती है तो भी चेस करना आसान होता ही होता है। फर्स्ट इनिंग एवरेज की अगर आप बात करो one thirty nine, second inning average की अगर आप बात करो वन थर्टी थ्री रन है। हाईएस्ट टोटल दो सौ बारह और लोएस्ट टोटल यहाँ पर एक सौ बीस है। लास्ट मैचेस की अगर आप बात करोगे जो इस पिच के ऊपर हुए, डीसी ने यहाँ पर वन सिक्सटी टू रन करे थे, डेविड वार्नर ओपन करते हुए थर्टी सेवन, फिर उसके बाद एस खान ने यहाँ पर तीस रन की पारी खेली चौथे नंबर पर आकर, अक्षर पटेल ने छत्तीस रन की पारी खेली सातवें नंबर पर आकर। जीटी ने आराम से चेस कर लिया, उसमें साई सुदर्शन तीसरे नंबर पर आकर बासठ रन की पारी, और यहाँ पर डेविड मिलर की इकतीस रन की पारी। इससे पहले विजय शंकर की उनतीस रन की पारी भी है, वो भी ध्यान रखना। विकेट की बात करोगे बारह विकेट्स टोटली गिरी थी, उसमें नौ फास्ट और तीन स्पिनर। वो तीन स्पिनर भी थे जो जो तीन विकेट जो स्पिनर को गई थी वो भी रशीद खान को गई थी, और वो भी पहले इनिंग में गई थी, इतना ध्यान रखना। तो यहाँ पर पहले इनिंग का आप एक आधा स्पिनर रख सकते हो। अगर जैसे देखो दिल्ली की पहले बॉलिंग आई तो आप आराम से कुलदीप को रख सकते हो। अगर सामने वाली टीम की बॉलिंग आई, मुंबई की बॉलिंग आई, तो फिर आपको वहाँ का स्पिनर ढूंढना पड़ेगा जो बढ़िया परफॉर्म आपको कर कर देकर जा सकता है। फिर उसके बाद इंडिया और साउथ अफ्रीका का जो मुकाबला हुआ था, हाई स्कोरिंग मुकाबला था, दो सौ ग्यारह रन इंडिया ने मारे, बट दो सौ बारह भैया साउथ अफ्रीका ने चेस कर लिए थे। चौथे पांचवें नंबर का प्लेयर बहुत बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर गया था डेविड मिलर, और यहाँ पर दूसरे दोनों प्लेयर्स बहुत ज़्यादा बढ़िया चेस करते हुए परफॉर्म कर कर देकर गए थे। सात विकेट्स वहाँ पर भी गिरी थी, पांच फास्ट दो स्पिनर। ईशान किशन ओपन करते हुए 76 रन की पारी। इस पिच के ऊपर ईशान किशन की परफॉर्मेंस बढ़िया रही है। श्रेयस अय्यर 36 और हार्दिक पांड्या 31। फिर कर्नाटका और तमिलनाडु का मुकाबला हुआ था, पांचवें और छठे नंबर के प्लेयर ने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा था। टोटली तेरह विकेट गिरी थी, उसमें से छः विकेट फास्ट बॉलर और पांच विकेट स्पिनर्स। एन जगदीशन और एस खान की परफॉर्मेंस बढ़िया रही थी और एस खान ने पहले मुकाबले में भी बढ़िया परफॉर्म करा है। उसके बाद अगर आप कर्नाटका और विदर्भा की बात करोगे तो यहाँ पर अगर आप देखो आर कदम ओपन करते हुए मनीष पांडे 54 रन, विदर्भा ओपन करते हुए बत्तीस रन की पारी एट आइडिया ने खेली और यहाँ पर जी सतीश ने यहाँ पर इकतीस रन की पारी खेली। इतना ध्यान रखना कि भैया रन बन रहे हैं, प्लस साथ में चेस करना आसान है। यहाँ पर तेरह विकेट्स गिरी थी, नौ फास्ट और चार स्पिनर। उसके राजस्थान और एसआरएच की अगर आप बात करोगे, यहाँ पर Jos Buttler one twenty four, Sanju Samson forty eight, Manish Pandey इकतीस, जॉस जॉनी बेयरस्टो यहाँ पर तीस रन की पारी, ग्यारह विकेट्स गिरी, नौ फास्ट और दो स्पिनर। हेड टू हेड की अगर आप बात करो, बत्तीस मुकाबले खेले गए हैं दोनों टीम्स में, पंद्रह डीसी और सत्रह एमआई जीती है। रिसेंटली अगर आप बात करो पांच मुकाबले जो हुए हैं वहाँ पर डीसी अपने पिछले से पिछले सीजन के ना दोनों मुकाबले जीती। पिछले सीजन में एक जीती थी, एक हारी थी मुंबई के खिलाफ, और मुंबई की अगर आप बात करो पिछले पाँच में से दो ही जीती है। फिर अगर आप इस ग्राउंड की बात करोगे, दस मुकाबले खेले गए हैं, डीसी छः जीती है और यहाँ पर एमआई चार जीती है। इतना ध्यान रखना कि एमआई भी इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर रही है इस सीजन और डीसी भी इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर रही है। आप एमआई को थोड़ा सा एक्स्ट्रा फेवर दे सकते हो। मुंबई इंडियन की अगर आप बात करो, अपने दोनों मुकाबले हार कर आए हैं, एक मुकाबला अपना होम ग्राउंड के ऊपर हार कर आए। Right hand batsman, right arm off break bowler आपके लिए Rohit Sharma, head to head बत्तीस मुकाबले, नौ सौ बारह run, average thirty one, strike rate एक सौ तीस। बढ़िया प्लेयर है इस पिच के ऊपर भी। अट्ठारह मुकाबले पैंतीस की एवरेज के साथ अगर आप देखो फाइव सिक्सटी वन रन और स्ट्राइक रेट वन फोर्टी टू। अभी के लिए उतनी ज़्यादा बढ़िया फॉर्म आपको देखने को मिली नहीं है रोहित शर्मा से, पर स्टिल एक बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है भैया आपके लिए। आप आराम से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आज के मुकाबले में दे सकते हो। एक पहले मुकाबले में एक रन और दूसरे मुकाबले में इक्कीस रन। ईशान किशन की अगर आप बात करो, तेरह मुकाबले खेले हैं इस टीम के खिलाफ, अड़तालीस के एवरेज, रन अगर आप देखो four thirty three, four thirty four और स्ट्राइक रेट अगर आप देखोगे तो यहाँ पर 146। इस ग्राउंड के ऊपर चार मुकाबले खेले हैं, एक मुकाबला तो आपने देख ही लिया इसी ग्राउंड के ऊपर 76 रन की पारी थी। उसके अलावा जो तीन मुकाबले खेले वहाँ पर इतनी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं है। फिर चार मुकाबलों में एट्टी सेवन रन, एवरेज अगर आप देखो 21 और स्ट्राइक रेट 119। पिछला मुकाबला बत्तीस रन की पारी अपने होम ग्राउंड में कुछ थोड़ी सी फॉर्म ईशान किशन से देखने को मिली और फिर पहले मुकाबले में दस रन की पारी। कैमरन ग्रीन आज के मुकाबले में इंपॉर्टेंट हो सकता है प्लेयर, क्योंकि ये पिच फास्ट बॉलर्स को बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जाती है। प्लस साथ में अगर मैं बात करूँ तो स्टार्टिंग में बैट्समैन भी बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जाते हैं, तो उस हिसाब से कैमरन ग्रीन के लिए एक पिच बहुत बढ़िया होने वाली है ये वाली। पाँच रन एक विकेट, बारह रन जीरो विकेट। परफॉर्मेंस अगर आप देखो तो इतनी ज़्यादा आउटस्टैंडिंग रही नहीं है अभी तक कैमरन ग्रीन की, but still is a good pick. आप आराम से ट्राई कर सकते हो क्योंकि बॉलिंग भी करवाएगा, बैटिंग भी कर कर देकर जाएगा। सूर्य कुमार यादव की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm medium fast bowler, head to head सत्रह मुकाबले, रन अगर आप देखो three fifty two, average twenty nine, strike rate one thirty five. नौ मुकाबले इस ग्राउंड के ऊपर खेले, रन अगर आप देखो वन थर्टी टू, एवरेज साढ़े सोलह का है और स्ट्राइक रेट वन थर्टी सिक्स का है।
पहला मुकाबला 15 रन, दूसरा मुकाबला एक रन। परफॉर्मेंस दोनों मुकाबलों में बेकार रही है, अभी तक फॉर्म में आया नहीं है ये प्लेयर। जब आएगा वो वो दिन देखना, जब आएगा ना उस दिन बहुत बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जाएगा। आज का भी वो दिन हो सकता है क्योंकि डीसी की भी टीम इतनी ज़्यादा बढ़िया फॉर्म में नहीं है। तिलक वर्मा की अगर आप बात करो, left hand batsman, right arm off break bowler, पहला मुकाबला 84 रन, दूसरा मुकाबला 22 रन, दो मुकाबले इस टीम के खिलाफ खेले हैं, 43 run, average 21, strike rate 134। एक मुकाबला इस ग्राउंड के ऊपर भी खेला है, सिर्फ और सिर्फ आठ रन की पारी कर पाया था सौ की स्ट्राइक रेट के साथ। अरशद खान की अगर आप बात करो, स्टार्टिंग और डेथ में आकर बॉलिंग करवा रहा है ये प्लेयर। पहले मुकाबले में बढ़िया परफॉर्मेंस रही थी, पंद्रह रन के साथ एक विकेट, दूसरे मुकाबले में सिर्फ और सिर्फ दो रन और दो ओवर करवाए पर विकेटलेस रहा। फिर उसके बाद टिम डेविड की अगर आप बात करो, चार रन और इकतीस रन की पारी, हेड टू हेड दो मुकाबले खेले हैं, forty six run, average twenty three, strike rate two forty two. Drop कर सकते हो अगर आप पिक करना चाहते हो, अपनी ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हो। फिर उसके बाद ट्रिस्टन स्टब्स की अगर आप बात करो, राइट हैंड बैट्समैन, इस ग्राउंड के ऊपर एक मुकाबला खेला है, वहाँ पर बैटिंग नहीं आई, पीछे मुकाबले में पांच रन की पारी। ऋतिक शौकीन की अगर आप बात करो, राइट हैंड बैट्समैन, अगर आप देखो हेड टू हेड एक मुकाबला ओवर चार विकेट जीरो, दो ओवर दूसरे मुकाबले में करवाए थे, एक ओवर पहले मुकाबले में करवाया था, विकेट लेस रहा। अब अगर आप देखो तो यहाँ पर ना पीयूष चावला आप रख सकते हो अगर टीम पहले बॉलिंग कर जाती है तो। पीयूष चावला या कुमार कार्तिकेयन दोनों में से कोई एक प्लेयर आप रख सकते हो, एक स्पिनर आप रख सकते हो। Left hand batsman, left arm bowler आपके लिए चार मुकाबले चार ओवर करवाए पिछले मुकाबले में, एक विकेट चटकाई। हेड टू हेड बाईस मुकाबले, रन अगर आप देखो अस्सी, ओवर सेवेंटी टू, विकेट ट्वेंटी थ्री, इस ग्राउंड के ऊपर चौदह मुकाबले, ओवर फोर्टी सिक्स और विकेट तेरह। परफॉर्मेंस बढ़िया रही है इस प्लेयर की इस पिच के ऊपर भी और इस टीम के खिलाफ भी, तो आप आराम से ट्राई कर सकते हो इसे। फिर उसके बाद जेसन बेहरेनडॉर्फ की अगर आप बात करो, right hand batsman, left arm medium fast bowler, इस ग्राउंड के ऊपर एक मुकाबला जो खेला वहाँ पर दो विकेट चटकाई हैं, पिछले मुकाबले में तीन ओवर एक wicket. Kumar Karthikeyan right hand batsman, left arm orthodox bowler, चार ओवर करवाए पिछले मुकाबले में एक विकेट चटकाई है। इस ग्राउंड के ऊपर इस प्लेयर ने तीन मुकाबले खेले हैं और चार विकेट चटकाई हैं। परफॉर्मेंस बढ़िया रही है, इसीलिए मैंने आपको बोला कुमार कार्तिकेयन आप पिक कर सकते हो। निहाल पहले मुकाबला टीम ने खिलाया था, इक्कीस रन की पारी रही, दूसरे मुकाबले में टीम ने ड्रॉप कर दिया। जॉर्फ्रा आर्चर को भी प्रिकॉशनली ड्रॉप करा गया था क्योंकि पिछले मुकाबले में बढ़िया मतलब फील बढ़िया नहीं कर रहा था, तबीयत खराब थी। हेड टू हेड की अगर आप बात करो, चार मुकाबले सात विकेट, इस ग्राउंड के ऊपर एक मुकाबला एक विकेट, बढ़िया प्लेयर रहने वाला और शायद टीम पक्का खिलाएगी आज का मुकाबला इसे, क्योंकि आज मौका है टीम के पास पहला अपना टूर्नामेंट का मुकाबला जीतने का, तो हो सकता है कि भैया मुंबई इंडियन आराम से इस प्लेयर को खिला ले। अब इसके बाद अगर हम बात करें, विष्णु विनोद आपके पास है, right hand batsman, head to head दो मुकाबले, रन बारह, इस ग्राउंड के ऊपर पांच मुकाबले एक सौ तीस रन। फिर उसके बाद ब्रेविस की अगर आप बात करो, right hand batsman, left arm bowler आपके लिए एक मुकाबला सैंतीस रन। अब अगर आप उसके नीचे रमनदीप की बात करोगे, एक मुकाबला इस प्लेयर ने भी खेला इस टीम के खिलाफ, तेरह रन की पारी करी थी और दो विकेट इस प्लेयर ने चटकाई थी। उसके बाद सैम सुमलानी की अगर आप बात करें, एक बढ़िया प्लेयर है जिसको अभी के लिए टीम नहीं इंक्लूड कर रही है, आ, कुमार कार्तिकेयन को ड्रॉप करके सैम सुमलानी खिलाया जा सकता है। डॉन जेनसन की अगर आप बात करो, right hand batsman, left arm fast bowler आपके लिए, रिसेंट फॉर्म की अगर आप बात करोगे तो ठीक ठाक सी रही है। फिर उसका संदीप वॉरियर, एक मुकाबला इस प्लेयर ने खेला इस टीम के खिलाफ, विकेट रहा था इस ग्राउंड के ऊपर तीन मुकाबले एक विकेट। अर्जुन तेंदुलकर को भी मौका दिया जा सकता है, पर पता नहीं टीम कब देने वाली है। दिल्ली कैपिटल की अगर आप बात करो, तीनों मुकाबले टीम हारी है अपने, और रन्स अगर आप देखोगे ना तो लगभग लगभग बिल्कुल सेम है। कुछ भी करवा लो, चेजिंग करवा लो, पहले बैटिंग करवा लो, रन बिल्कुल सेम रहे हैं। 143, 142 यहाँ पर थोड़ा सा आउट, थोड़ा सा ठीक ठाक परफॉर्म कर दिया था दिल्ली की टीम ने, जहाँ पे 162 रन, बट स्टिल ये भी नहीं डिफेंड कर पाए थे। इसी पिच के ऊपर 162 रन करे थे इस टीम ने। पृथ्वी शॉ बहुत ज़्यादा बेकार खेल रहा है भैया ये प्लेयर, फालतू का प्रेशर आ जाता है डीसी की टीम के ऊपर। ये ये प्लेयर सिर्फ और सिर्फ बारह या सात रन कर कर आउट हो रहा है, बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है और अभी भी टीम इसे बैक कर रही है, पता नहीं क्यों। हेड टू हेड की अगर आप बात करें, दस मुकाबले खेले गए हैं इस प्लेयर के द्वारा इस टीम के खिलाफ, बारह की एवरेज के साथ 128 रन और इस ग्राउंड के ऊपर 15 मुकाबले खेले हैं, 24 की एवरेज के साथ 371 रन। परफॉर्मेंस अगर आप देखो पृथ्वी शॉ की इतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं है, मेरे हिसाब से ड्रॉप कर देना चाहिए। फालतू का प्रेशर भैया पृथ्वी शॉ यहाँ पर एज अ ओपनर टीम को दे देता है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाती है। डेविड वार्नर की अगर आप बात करो, एंकर मैन का प्ले, मतलब एंकर मैन की तरह खेल रहे हैं यहाँ पर। अगर आप देखो जैसे कल आ, पहले फाफ डुप्लेसी खेला था, फिर केएल राहुल खेला था, ऐसे एंकरमैन का रोल, वैसे डेविड वार्नर सिर्फ एंकरमैन का रोल खेल पा रहे हैं क्योंकि सामने इसके साथ कोई टिक ही नहीं रहा है, दिक्कत वहाँ फंस जाती है इसको। हेड टू हेड की अगर आप बात करो, 21 मुकाबले 39 के एवरेज के साथ 678 रन, स्ट्राइक रेट अगर आप देखोगे 139। अब अगर आप यहाँ पर देखो 56 रन, 37 रन और 65 रन, परफॉर्मेंस बढ़िया रही है इस प्लेयर की, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस रही है। मनीष पांडे की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm off break bowler, head to head 23 मुकाबले, रन अगर आप देखो 709, एवरेज 37, स्ट्राइक रेट की अगर आप बात करो 129। इस ग्राउंड के ऊपर चौदह मुकाबले खेले हैं, रन 303, एवरेज अगर आप देखो 36 और स्ट्राइक रेट 121। बढ़िया परफॉर्मेंस रही है इस प्लेयर की, आराम से ट्राई कर सकते हो। पिछला मुकाबला अनलकी रहा, जीरो पर आउट हो गया, पहली या दूसरी बॉल पर ही आउट हो गया था, पर स्टिल एक बहुत बढ़िया प्लेयर है, इसे आप आराम से ट्राई कर सकते हो। रिले रूजो की अगर आप बात करो, left hand batsman, right arm off break bowler, head to head अगर आप देखो दो मुकाबले खेले हैं इस प्लेयर ने, चौबीस रन करे हैं, एवरेज बारह, स्ट्राइक रेट एक सौ सात। इस ग्राउंड के ऊपर अगर आप देखो तो इस ग्राउंड के ऊपर एक मुकाबला खेला भैया और वहाँ पर इसके सिर्फ और सिर्फ जीरो रन की पारी आई थी, वो आपने देखा भी। पिछला मुकाबला, ये सेकंड वाला मुकाबला आउट हो गया था बहुत ज़्यादा जल्दी। रिले रूजो को टीम ने रखा था कि भैया बहुत बढ़िया हिटिंग करेगा ये प्लेयर, बट नहीं कर पा रहा है अभी तक, क्योंकि वो ये ऊपर वाले प्लेयर इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर रहे और नीचे वाले रिले रूजो को आने का आके मारने का मौका मिल ही नहीं रहा है। ललित यादव की अगर आप बात करो, पिछले मुकाबले में 38 रन की पारी डेविड वार्नर के साथ बढ़िया सा एंकर का रोल प्ले करा था, पर भैया कब तक आप इस ऐसे प्लेयर से भी बढ़िया परफॉर्म परफॉर्मेंस की एक्सपेक्टेशन करते हो जब तक आपके ऊपर वाले प्लेयर ही नहीं बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। हेड टू हेड की अगर आप बात करो, मैच दो, रन सत्तर, ओवर छः, विकेट एक, इस ग्राउंड के ऊपर पाँच मुकाबले सिक्सटी सेवन रन, दो विकेट। परफॉर्मेंस ना इस ग्राउंड के ऊपर बढ़िया रही है, ना इस टीम के खिलाफ बढ़िया रही है। टीम के खिलाफ भी एक मुकाबले में सेवेंटी नॉट आउट ही रहा था ये। उसके बाद अक्षर पटेल की अगर आप बात करो, left hand batsman, left arm orthodox bowler, ये प्लेयर बहुत बढ़िया फॉर्म में है। हेड टू हेड की अगर आप बात करोगे अट्ठारह मुकाबले, रन यहाँ पर 199, एवरेज 22, विकेट 12। इस ग्राउंड के ऊपर 13 मुकाबले, रन 231, एवरेज 38, विकेट 11। बढ़िया परफॉर्मेंस रही है इस प्लेयर की। अब अगर आप देखो चार मुकाबले खेले हैं, इस, चार ओवर करवाए थे पहले मुकाबले में एक विकेट, दूसरे मुकाबले में इस पिच के ऊपर डेविड वार्नर ने बॉलिंग ही नहीं करवाई इस प्लेयर से, तीसरे मुकाबले में चार ओवर करवाए और विकेट लेस रहा ये प्लेयर। रॉबमन पावल की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm medium fast bowler, पिछले मुकाबले में बॉलिंग करवाई, दो ओवर करवाई, एक विकेट चटकाई, अपने पहले ही ओवर में विकेट लाकर देकर चला गया था। हेड टू हेड की अगर आप बात करो, दो मुकाबले खेले हैं, forty three run, average twenty one.
फिर उसके बाद अभिषेक पोरेल की अगर आप बात करो, इस ग्राउंड के ऊपर एक मुकाबला खेला, बीस रन की पारी। Kuldeep Yadav left hand batsman, left arm medium fast bowler और लेफ्ट आर्म स्पिनर आपके लिए, चाइना मैन स्पिनर आपके लिए। अब अगर आप देखो तो यहाँ पर आठ मुकाबले इस टीम के खिलाफ, सात विकेट, इस ग्राउंड के ऊपर पाँच मुकाबले पाँच विकेट। पिछला मुकाबला जो इस ग्राउंड के ऊपर खेला था विकेट लेस रहा था और एक विकेट पिछले मुकाबले में। अभी तक कुलदीप भी इतनी ज़्यादा बढ़िया फॉर्म में नहीं दिखा है, बट आपको किफ़ायती बॉलिंग करवा कर देकर जा रहा है। एनरिक नॉर्किया की अगर आप बात करोगे, right hand batsman, right arm fast bowler आपके लिए। हेड टू हेड की अगर आप बात करो, छः मुकाबले सात विकेट, इस ग्राउंड के ऊपर दो मुकाबले तीन विकेट। इस ग्राउंड के ऊपर जो पिछला मुकाबला खेला था वहां पर दो विकेट लाकर देकर गया था, चार ओवर करवाए इसने पिछले मुकाबले में, स्टार्टिंग और डेथ में आकर बॉलिंग करवाई, बट इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पाया। पिछला मुकाबला विकेटलेस रहा इस प्लेयर के लिए। पिछले मुकाबले में मुकेश कुमार ने बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्म करा है, दो विकेट चटकाई, चार ओवर करवाई, डेथ में आकर बॉलिंग करवाई, बढ़िया प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो अपनी ग्रैंड लीग में। खलील की अगर आप बात करो, इस पिच के ऊपर एक विकेट चटकाई थी, एज इम्पैक्ट प्लेयर आया था। हेड टू हेड की अगर आप बात करो, चार मुकाबले पिछले मुकाबले में, चार मुकाबले इस टीम के खिलाफ खेल चुका है, छः विकेट चटकाई हैं इस ग्राउंड के ऊपर, चार मुकाबले दो ही विकेट चटका पाया। अब अगर आप नीचे आओगे, सरफराज खान इस पिच के ऊपर तीस रन की पारी आपको पिछले मुकाबले में खेल कर देकर गया है। इस ग्राउंड के ऊपर तीन मुकाबले खेले हैं, बीस की एवरेज है, इस टीम के खिलाफ सिर्फ और सिर्फ साढ़े बारह की एवरेज है। अब अगर आप अमन खान की बात करो, इस ग्राउंड के ऊपर एक मुकाबला खेला जो अपना दूसरा वाला था, वहाँ पर आठ रन की पारी कर कर देकर गया, पर परफॉर्मेंस दोनों ही मुकाबलों में अमन खान की इतनी ज़्यादा बढ़िया रही नहीं है। मिचेल मार्श अभी के लिए अवेलेबल नहीं है। फिर उसके बाद चेतन साकरिया की अगर आप बात करो, इस ग्राउंड के ऊपर दो मुकाबले खेले हैं, एक विकेट चटकाई है। पहला मुकाबला टीम ने खिलाया था, परफॉर्मेंस भी बढ़िया रही थी भैया इस प्लेयर की, बट अभी के लिए ये इसको नहीं खिलाया जा रहा है। हो सकता है कि आज का मुकाबला चेतन साकरिया खेल जाए। अब मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि फिलिप सॉल्ट को ये ट्राई क्यों नहीं कर रहे हैं। बहुत बढ़िया प्लेयर है, ओपन कर कर देकर जा सकता है और आपको बहुत बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जा सकता है। फिलिप सॉल्ट को इन्हें ट्राई करना चाहिए। रिपल की अगर आप बात करो, इस ग्राउंड के ऊपर तीन मुकाबले खेले, 43 रन की पारी, एवरेज 21, स्ट्राइक रेट 116 और विकेट 0। यश दल की अगर आप बात करोगे, इतनी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं है, बट अगर आप रिसेंट फॉर्म की बात करो तो भैया बहुत आउटस्टैंडिंग फॉर्म है, इस प्लेयर को भी टीम ट्राई कर सकती है। फिर उसके बाद Mushfiqur Rahman, left hand batsman, left arm medium fast bowler, head to head पाँच मुकाबले छः विकेट, इस ग्राउंड के ऊपर पाँच मुकाबले चार विकेट। लुंगी एंगिडी की अगर आप बात करो, यहाँ पर दो मुकाबले खेला है इस टीम के खिलाफ, तीन विकेट चटकाई है इस ग्राउंड के ऊपर, तीन मुकाबलों में चार विकेट। ईशांत शर्मा की अगर आप बात करो, बहुत बढ़िया तरीके से इस ग्राउंड को जानता है, ग्यारह मुकाबले ग्यारह विकेट, चौदह मुकाबले इस टीम के खिलाफ सोलह विकेट। उसके बाद कमलेश नगरकोटी का भी एक ऑप्शन रहेगा, बट ना ही इस टीम के खिलाफ बढ़िया परफॉर्म कर पाया, ना ही लास्ट सीजन की अगर आप बात करो जो एक मुकाबला दिया था वहाँ पर बढ़िया परफॉर्म कर पाया था। उसके बाद विक्की ऑस्टल की अगर आप बात करो, चार मुकाबले खेले हैं, चार विकेट चटकाई हैं, बहुत बढ़िया फॉर्म में है ये प्लेयर, टीम इसे अभी के लिए तो इंक्लूड नहीं करेगी। अभी यहाँ पर हम टीम डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। विकेट कीपिंग सेक्शन में तीन प्लेयर हैं। ए पोरेल ने इस पिच के ऊपर बढ़िया परफॉर्म करा था, बीस रन की पारी खेली थी अपने हिसाब से। ईशांत शर्मा का एक ऑप्शन रहेगा और यहाँ पर ट्रिस्टन स्टब्स का एक ऑप्शन रहेगा। सरफराज खान को हो सकता है टीम खिला ले, अगर सरफराज खान खेल जाता तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर, और फिलिप सॉल्ट को मुझे नहीं पता क्यों नहीं खिला रहे हैं, बट एक बहुत बढ़िया ऑप्शन है।
ओपन भी कर कर देकर जा सकता है, इंक्लूड कर सकती है टीम, किसी फॉरनर की जगह कर लो भैया, क्योंकि ओपनर तुम्हारा नहीं चल रहा है। वैसे ईशांत शर्मा का यहाँ पर ऑप्शन, ईशान किशन का ऑप्शन बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगा और हम भी ईशान किशन के साथ ही जाएंगे। फिर उसके बाद बैटिंग सेक्शन की अगर आप बात करो, रोहित शर्मा, फिर डेविड वार्नर, सूर्य कुमार यादव का एक बहुत बढ़िया ऑप्शन है, बट दोनों मुकाबलों में फ्लॉप रहा है ये प्लेयर। ऐसे ही पृथ्वी शॉ दोनों मुकाबलों में फ्लॉप रहा है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। फिर उसके बाद रॉबमन पॉवल पिछले मुकाबले में एक विकेट लाकर देकर गया। फिर उसका टिम डेविड की अगर आप बात करो, नीचे आके ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। यहाँ पर तिलक वर्मा और मनीष पांडे का एक बहुत आउटस्टैंडिंग ऑप्शन है। रिले रूजो की अगर आप बात करो, अगर ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो, पर अभी तक तीन मुकाबलों में इतनी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं है। यहाँ पर मैं रोहित शर्मा अपनी टीम में रखूंगा रखूंगा। सूर्य कुमार यादव की सिलेक्शन ज़्यादा है, रखना नहीं रखना आपके ऊपर, आप ग्रैंड लीग में जाकर इसे कैप्टनसी दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट स्मॉल लीग में ना थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की हो जा रहा है ये प्लेयर, क्योंकि इतनी बढ़िया फॉर्म में है नहीं। सामने आर्निक नोकिया भी है, सामने थोड़े से ठीक ठाक बॉलर भी हैं, कुलदीप यादव भी है, तो वो अपनी फिरकी में फंसा सकता है सूर्य कुमार यादव को, तो इतना ध्यान रखना। और रॉबमैन पॉवल की अगर आप बात करो, हिटिंग कर नहीं पा रहा है ये प्लेयर, बॉलिंग में अगर कुछ कर जाए तो वो अलग बात है। अब अगर आप यहाँ पर बात करोगे, यहाँ पर मिचेल मार्श अवेलेबल नहीं है, अक्षर पटेल, कैमरन ग्रीन दोनों प्लेयर्स बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। इसके अलावा आप ऋतिक शौकीन को ट्राई नहीं करोगे। और यहाँ पर एक ऑप्शन जो है वो ललित यादव का रहेगा, ललित यादव ट्राई कर सकते हो अगर टीम खिला जाती है ललित यादव को तो। बॉलिंग सेक्शन की अगर आप बात करो, जॉर्फरा आर्चर, एनरिक नॉर्किया, फिर उसके बाद कुलदीप यादव ट्राई कर सकते हो अगर टीम पहले बॉलिंग करती है तो। फिर उसका जेसन बहरनडॉर्फ और यहाँ पर खलील, ये दोनों के दोनों प्लेयर मैंने पिक कर रखे हैं। रिले मर्डी देखो अभी टीम में मुंबई के लिए आ चुका है और आपके लिए एक बहुत बढ़िया ऑप्शन होने वाला है। अगर टीम इंक्लूड करती है सीधा सीधा अपनी टीम में पिक कर लेना। अब यहाँ पर ना एक स्पिनर आप रख लेना कोई सा भी, अक्षर देखो वैसे हमने रखा हुआ है, पर स्टिल पीयूष चावला और कुलदीप में से भी कोई एक स्पिनर आप रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जोन सा भी स्पिनर पहले बॉलिंग करवाए उस हिसाब से आप उस स्पिनर को रख सकते हो, पर पीयूष चावला थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की हो जाएगा। कुलदीप को रखोगे तो थोड़ा ज़्यादा सेफ रहोगे आप इस मुकाबले में। मुकेश कुमार आपके लिए ग्रैंड लीग का एक बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है, इतना ध्यान रखना। अब अगर आप यहाँ पर बात करो, यहाँ पर रोहित शर्मा को पिक करके प्रीव्यू की अगर हम बात करें, captaincy vice captaincy, vice captaincy यहाँ पर मैंने रोहित शर्मा को ही दे रखी थी। कैप्टनसी यहाँ पर डेविड वार्नर, उसके बाद अगर आप देखो Ishan Kishan, Tilak Varma, Manish Pandey, Axar Patel, Cameron Green, Anrich Nortje, Khaleel, फिर उसके बाद जेसन बेहरनडॉर्फ और यहाँ पर जॉफ्रा आर्चर। फास्ट बॉलर्स सारे के सारे भरे हुए हैं। फिर उसके बाद एक स्पिनर है यहाँ पर, एक एक्स्ट्रा स्पिनर रखना चाहते हो वो ट्राई कर सकते हो। और इसके अलावा अगर आप देखो तो यहाँ पर सूर्य कुमार यादव को ट्राई करना चाहते हो वो कर सकते हो, किसकी जगह करोगे, रोहित शर्मा की जगह भी कर सकते हो, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, पर वो आपको टीम ना टीम कॉम्बिनेशन अलग बनाने पड़ेंगे। अब अगर आप बात करो बैकअप प्लेयर्स कौन कौन से हैं हमारे पास, सूर्य कुमार यादव का एक बहुत बढ़िया ऑप्शन है एज अ बैकअप प्लेयर। फिर उसके बाद मुकेश कुमार, क्योंकि भैया ये फास्ट बॉलिंग के पीछे है और वहाँ पर फास्ट बॉलर बढ़िया परफॉर्म कर कर देखा जा सकता है। फिर Kuldeep Yadav as a backup रखा हुआ है और यहाँ पर रिले रूजो बैकअप रखा हुआ है, तो इतना ध्यान रखना कि ये प्लेयर्स एज अ बैकअप बहुत बढ़िया रहने वाले हैं। सबसे पहला सूर्य कुमार यादव इसीलिए है क्योंकि कहीं पर भी कोई भी प्लेयर नहीं खेलता है, मानकर चलो मनीष पांडे नहीं खेलता है, सीधा सीधा यहाँ पर मैं सूर्य कुमार यादव को पिक कर लूंगा, या नहीं तो ये कुछ बढ़िया ही ओपनर ले आए, जैसे फिलिप सॉल्ट को ले आए तो फिर वो मैं ट्राई कर सकता हूँ एज अ फिलिप सॉल्ट के फिलिप सॉल्ट के साथ चलते हैं। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।